नमस्कार, CapitalTV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Rahul Gandhi अपने आप को तपस्वी बताते हैं, पर वो कितने बड़े तपस्वी हैं आज इसका हम खुलासा करेंगे। कई दिनों से हम लगातार ये सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर Rahul Gandhi है कहाँ, कहाँ लापता है, क्यों इस पर Congress party जवाब नहीं देती। पर आज आपको बताएंगे कि Rahul Gandhi गए तो थे यूएस, पर निकल गए यूके। और ये दावा हम नहीं, social media पर वायरल Rahul Gandhi की फोटोज बता रही हैं। वो तस्वीर आपको दिखाएंगे, Rahul Gandhi के तपस्वी होने के ढोंग का पूरा पर्दाफाश करेंगे। पर सबसे पहले स्वागत करते हैं चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद CapitalTV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी का। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
तो सबसे पहले आप जरा social media पर वायरल हो रही इन तस्वीरों को देखिए। इन तस्वीरों में Rahul Gandhi एक महिला के साथ दिख रहे हैं, जिसको लेकर अब Rahul Gandhi को जमकर ट्रोल भी किया जा रहा है। इन तस्वीरों में Rahul Gandhi एक महिला के साथ किसी hotel या restaurant जैसी जगह में बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं। Twitter पर लोग इस महिला को mystery girl के नाम से बुला रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि ये फोटो यूएस का नहीं बल्कि यूके का है। कौन है ये mystery girl? काफी ज्यादा सवाल खड़े हो रहे हैं Rahul Gandhi को लेकर।
देखिए, ये पहली बार नहीं है जब Rahul Gandhi अचानक से गायब हो जाते हैं, क्योंकि अभी यूएस के ट्रिप पर हैं और यूएस के ट्रिप पर वो बीच-बीच में पिछले एक सप्ताह से एक बार फिर से अपीयर हुए और उसके बाद फिर गायब हो गए। लेकिन कांग्रेस इस बात को मानती नहीं है और न ही कांग्रेस के पास जवाब है इस बात का कि आखिर Rahul Gandhi, जिसे पीएम इन वेटिंग कहा जा रहा है, विपक्षी एकता की बात चल रही है, बताया जा रहा है कि भाई अगला प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट विपक्ष की तरफ से होंगे, तो उस व्यक्ति के बारे में जानने का अधिकार देश के लोगों को भी है और खुफिया एजेंसी को भी है कि आप अगर ट्रैप हो गए, जैसे कि तस्वीरों में दिखाई पड़ रहा है कि अगर आप हनी ट्रैप हो गए, किसी mystery girl की बात की जा रही है, आप यही बता दीजिए कि वो मेरी girlfriend है या वो मेरी बीबी है। लेकिन अगर ये भी नहीं बता पाते हैं तो इसका मतलब है कि आपको एक अय्याश बताया जा सकता है कि अलग-अलग जगहों पर यूरोप में हर बार, जबकि बहुत ही महत्वपूर्ण समय कांग्रेस के लिए भी हो, चुनाव का समय भी हो, आपके लिए कुछ समय निर्धारित होता है कि चुनाव प्रचार करने के बाद कुछ दिन रेस्ट मोड में जाना है, तो अचानक से गायब होकर यूरोप चले गए। अभी वो अमेरिका गए हुए हैं, लेकिन अमेरिका में उनका प्रोग्राम कितना दिन पहले खत्म हो चुका है?
जी, चार तारीख को खत्म हो गया।
चार तारीख का उनका प्रोग्राम खत्म हो चुका है और उसके बाद उन्होंने अठारह तारीख तक के लिए वहां रहने का इंतजाम किया था।
अब चार तारीख के बाद उनका वहां पर जो काम हुआ वो एक दिन का जो वीडियो शूट हुआ वो है ट्रक वाले के साथ घूमना, बात करना। ये वीडियो शूट भी जो हुआ है ये चार तारीख के दौरान का है, ये भी नहीं कहा जा सकता कि जिस समय Rahul Gandhi वहां पर थे और उस समय जब प्रोग्राम चल रहे थे उसी दौरान इन्होंने ये भी प्रोग्राम कर लिया होगा कि एक ट्रक वाले के साथ हम घूमेंगे, बातचीत करेंगे। और उस समय चूंकि पूरे प्रोग्राम सेट थे और लोग भी थे जिन लोगों की बात की जा रही है, सैम पेट्रोदा उनके साथ थे, विदेश में कैमरामैन से लेके इनकी पूरी टीम वहां पहुंची हुई थी यूएस में। उसी समय इन्होंने एक शूट कर लिया और उसको ये बताया कि एक सप्ताह के बाद बीच में डालना और उसके बाद ये लगेगा कि Rahul Gandhi वहां पर एक्टिव हैं। लेकिन अचानक से ये चार तारीख से अट्ठारह तारीख के बीच ये जो गायब हो गए, उसके पीछे कुछ तो रीजन होगा और वो रीजन अगर कांग्रेस नहीं बताती है तो देश के लोगों को या सरकार को इस बात का संदेह होगा कि आप किसी गलत हाथों में हैं, किसी गलत हरकत में शामिल हैं, या फिर आप अपने पर्सनल ट्रिप पर अगर हैं तो आपको यह बताना पड़ेगा कि किसी लड़की के साथ हैं, वो भी विदेशी लड़की के साथ, तो कहीं आप देश के सिक्रेसी लीक तो नहीं कर रहे। क्योंकि Rahul Gandhi अगर व्यक्तिगत तौर पर देखा जाए तो कोई एक व्यक्ति के तौर पर हिंदुस्तान में नहीं देखे जाते हैं। ये देश की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी रही है कांग्रेस, और अभी चाहे जितनी भी खराब स्थिति हो लेकिन ज्यादा समय तक सरकार कांग्रेस की रही है। सत्तर सालों में पचास साल से ज्यादा कांग्रेस की सरकार रही है। इनके पास पूर्व विदेश मंत्री हैं, पूर्व रक्षा मंत्री हैं, और साथ ही जो पूरा का पूरा सिस्टम है अधिकारियों का, उसमें कहीं ना कहीं Rahul Gandhi की पूरी टीम के इन्वॉल्वमेंट है। जो पूर्व मंत्री रह चुके हैं और जो सालों तक किसी अधिकारी के साथ काम कर चुके हैं, उन लोगों को कई ऐसी खुफिया जानकारी होती है जिसके लिए इन्हें शपथ दिलवाया जाता है। संविधान की शपथ जो मंत्री की होती है, पद और गोपनीयता की शपथ होती है। अगर सांसद बन रहे हैं तो पद और गोपनीयता की शपथ होती है। और आप कई कमेटियों के जो कांग्रेस उसमें शामिल रही है, चाहे डिफेंस से रिलेटेड कमेटी हो, इकोनॉमिक अफेयर से रिलेटेड समिति हो, या फिर विदेशी मामलों की समिति हो, अब उन समितियों में जो चर्चा होती है एक एक चीजों के बारे में, तो जो मामले अभी सामने आ रहे हैं, डिफेंस के कई ऐसे अधिकारी हैं जो हनी ट्रैप के जाल में फंस चुके हैं। तो कैसे देश के लोग या फिर सरकार आप पर भरोसा करे कि आप जिस लड़की के साथ हैं वो आपको हनी ट्रैप नहीं कर रही है। जब तक कि आप ये बताते नहीं हैं कि आपकी वो अपनी निजी है, अपनी दोस्त है या फिर girlfriend है या फिर आपकी वाइफ है, आप इसे रिवील नहीं करना चाहते हैं।
लेकिन इस पूरे मामले को लेकर Congress party क्यों चुप है? क्योंकि Congress party तो हर एक छोटे बड़े मुद्दे को लेकर हल्ला बोलती है। अब Rahul Gandhi को लेकर इतने सारे सवाल खड़े हो रहे हैं, लोग तो social media में ये भी लिख रहे हैं कि ये Rahul Gandhi की पत्नी है, कुछ लोग लिख रहे हैं कि Rahul Gandhi की girlfriend है, कुछ लोग लिख रहे हैं कि ये Rahul Gandhi के साथ कुछ गलत संबंध के साथ रिश्ते रखती है। एक बहुत उटपटांग बयानबाजी हो रही है, Rahul Gandhi की छवि को नुकसान पहुंच रहा है। ऐसे में Congress party क्यों सामने आके इस mystery girl का खुलासा नहीं कर रही?
देखिए, कांग्रेस इस मुद्दे पर इतनी बुरी तरीके से फंसी है कि एक तरफ कुआं है, दूसरी तरफ खाई है। अगर Rahul Gandhi के इस अनैतिक संबंध के बारे में कांग्रेस ये बात कहती है कि ये इनका पर्सनल मैटर है, सार्वजनिक नहीं किया जा सकता, तब भी एक सवाल उठेगा कि पर्सनल मैटर सार्वजनिक व्यक्ति के लिए नहीं होता है। अगर किसी देश का प्रधानमंत्री विदेश जाता है और वहां पर वो ऐसे एक्टिविटी में शामिल होता है जिसकी जानकारी न उनके पर्सनल स्टाफ को है, न अधिकारी को है, न सिक्योरिटी वाले को है, तो ऐसे में उस देश की जनता और देश सरकार के दूसरे अधिकारियों को यह जानने का अधिकार होता है। अब Rahul Gandhi एक सांसद थे, अभी सांसदी उनकी गई है, इतने समय तक सांसद रहे। Rahul Gandhi उस सरकार के सुप्रीमो थे। प्राइम मिनिस्टर तो मनमोहन सिंह थे 10 सालों तक, लेकिन सुपर पीएम सोनिया गांधी और Rahul Gandhi थे जो सरकार को ये कह सकते हैं कि ये अध्यादेश आपने जो लाया है ये फर्जी है, इसे फाड़ के फेंक दो, और दूसरे दिन ये अध्यादेश वापस हो जाता है। मतलब आप ऐसे सरकार का हिस्सा रहे हैं जिसके पास कई जानकारियां हैं और आपके ऊपर आरोप भी लगता रहा है कि सोनिया गांधी हो या Rahul Gandhi हो, चीन के साथ जो इनके संबंध हैं उसके ऊपर भी आरोप लगता रहा है। तो कांग्रेस अगर एक बार भी बोलती है कि वो लड़की के बारे में जो सवाल उठाया जा रहा है ये सच्चाई है, लेकिन वो उनका पर्सनल मैटर है, तो भी वो फंस जाएगी। इसलिए कांग्रेस इस मुद्दे पर शांत है और जब भी कांग्रेस की तरफ से कोई बोलेगा तो इस तस्वीर को फर्जी बताएगा, ये बताएगा कि ये मॉर्फ्ड तस्वीरें हैं, फोटो को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है।
लेकिन ये तो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि कई सारे वीडियो भी सामने आ चुके हैं और जिस तरह के वीडियो हैं इससे ये साफ समझा जाता है कि Rahul Gandhi अय्यासी ही कर रहे हैं। बोलना नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी तस्वीरें भी हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं। restaurant के अंदर बैठे हैं, हाथ में कुछ ड्रिंक्स की बॉटल्स है, कुछ में ग्लास पकड़े हुए हैं, कहीं सेपरेट स्पेस में वो अपना टाइम स्पेंड कर रहे हैं। ऐसे में Rahul Gandhi अपने आप को तपस्वी बताते हैं, ये कौन सी तपस्वी का तरीका है?
देखिए, इनकी तपस्वी का जो ये तपस्वी बताते हैं अपने आप को, उसकी पोल तो भारत जोड़ो यात्रा के समय ही खुल गई थी, क्योंकि जो इनके, इनको ले जाने के लिए जो बनाए गए थे, गाड़ियां बनाई गई थी, उन गाड़ियों की तस्वीरें जब सामने आई थी तो सबको पता चल गया था कि ये जो फाइव स्टार होटल जैसी सुविधाओं वाली गाड़ी में चलते हैं और बाहर निकलने के बाद अपने आप को क्या कहते हैं, हम तो आध्यात्म में डूब गए हैं, पहले के Rahul Gandhi की हमने हत्या कर दी है। मतलब पहले के Rahul Gandhi की हत्या, मतलब पहले का Rahul Gandhi अय्याश किस्म का व्यक्ति था, कंफ्यूज्ड व्यक्ति था। उसके बाद अब एक नए Rahul Gandhi का अवतार हुआ है, लेकिन उस नए Rahul Gandhi की तस्वीरें सामने हैं जिसमें साफ पता चलता है कि इनका विदेशी दौरा जो होता है वो दो कारणों से होता है। एक कारण तो यही होती है कि वहां पर वो उन लोगों से मुलाकात करते हैं जो भारत के खिलाफ कुछ पार्टियों को समर्थन देके भारत को कमजोर करने की कोशिश हमेशा करते रहे हैं। वो पाकिस्तान के एजेंट के साथ मुलाकात करते हैं जो ये बताता है कि पाकिस्तान के प्रति भारत की जो विदेश नीति है वो कैसी होनी चाहिए। इतने दिनों में कांग्रेस ने यही किया है और आज भी उस परंपरा का पालन Rahul Gandhi कर रहे हैं। दूसरे स्तर पर जो एक ये साजिशकर्ताओं के साथ मुलाकात करना और दूसरा इनका पर्सनल ट्रिप, जो कि ये बताते तो हैं कि प्रोग्राम में हम प्रवासी भारतीयों के साथ बात करने जा रहे हैं, हम देश के बारे में बात करने जा रहे हैं, लेकिन पूरे जो इनका दौरा होता है उसमें दो तीन दिन का एक इनका प्रोग्राम जो है इसीलिए ऑर्गेनाइज करवाया जाता है कि ये पता न लगे कि इतने दिनों तक ये विदेश में कर क्या रहे थे। क्योंकि इससे पहले जब ये यूरोप के छोटे देशों में जाते हैं या फिर इटली में जाते हैं या फिर कभी-कभी सिर्फ ये बताया जाता है कि ये विदेशी दौरे पर गए हैं, उस समय कभी भी ये बताते नहीं हैं कि किस देश में गए, किन लोगों से मिले, किन जगहों पर गए। इसलिए इस बार भी जो Rahul Gandhi की ये तस्वीरें आई है ये दो तरह से शक पैदा करता है। एक तो आपने जो संविधान की शपथ ली है उसमें आपने झूठ फैलाया, दूसरा ये कि अगर ये आपकी वाइफ नहीं है, आपकी girlfriend नहीं है, तो हो सकता है कि आप उन लड़कियों के साथ मुलाकात कर रहे हैं जो कि भारत का सीक्रेसी, अगर कोई खुफिया जानकारी है वो आपसे ले सकती है, क्योंकि इसके प्रमाण मिलते हैं। और ये तो कहा जाता है, बल-, बल्कि इसके दावे किए जाते हैं कि सोनिया गांधी भी कभी केजीबी के साथ काम कर चुकी थी। तो Rahul Gandhi के पीछे अगर कोई लगा हुआ हो, अगर विदेश में इनको ट्रैप कर रहा हो, तो ये अपने पर्सनल लाइफ के से इनको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन देश की उन जानकारियों से दिक्कत है जो Rahul Gandhi कर रहे हैं। और ये अब लोगों के सामने आना चाहिए, लोगों को उनसे, कांग्रेस से इसका जवाब मांगना चाहिए।
बिल्कुल, Congress party को ये समझना चाहिए कि किसी भी पॉलिटिकल लीडर का कोई पर्सनल लाइफ नहीं होता।
बिल्कुल, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए। तो Rahul Gandhi गए तो थे अमेरिका, पर निकल गए यूके। restaurant में बैठकर खाना खा रहे हैं, सुनसान जगह पर गुपचुप बातें करना Rahul Gandhi की छवि को लेकर कई तरह के सवाल खड़े कर रहे हैं। फोटो तो Congress party ने भी देखी होगी, तो Congress party को इस mystery girl के बारे में जरूर जानकारी देनी चाहिए। आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए CapitalTV। नमस्कार।